चेहरा आपकी सान बढ़ाता है पर हस कर किया हुआ काम आपकी पहचान बढ़ाता है हेलो एव्रिवान, गुट मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और आज देखिए कितना सुन्दर मौसम हुआ है तो चलिए, फ्रेंग्स हो गई है, हमारी सुबह की बूजा और क्योंकि कल मेरा फ़ाश ठीट था तो झाय पानी भी पी लिया है तो चलिए फ्रेंड्स अब कुछ बना लेते हैं तो चलिए बना लेते हैं मेढ़ामीः खला और हम बनाएंगे आटे का हल्वा पहले हम घी में थोड़ा सा मेवा फ्राइ कर लेंगे इससे बहुत अच्छा स्वाद आता है जब फ्राइ करके डालते हैं हल्वे मेवा तो बहुत ही अच्छा कृंची सा स्वाद आता है तो बिवा हम फ्राइ कर लेंगे और यहां पर हम अब घी में डाल देंगे आटा जो हमने चान के रखा हुआ था और इसको धीमी आज पर इसको अच्छे सिक्तम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे अब देखिए अब यह हलका हलका ब्राउन हो गया है और इस घी भी रिलीज कर रहा है इसमें अब हम डाल देंगे थोड़ी सी सोंड और यह है थोड़ी सी इलाइची पाउडर और हमने यह जो मेवा भून के इसको करश करके रखा हुआ था वो भी डाल देंगे के इसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी चीनी आप जितना मीठा खाना चाहते हैं उसके अखौरिंग इसमें टीज़ 鉄्चीनी राल देचे कर लेंगे और इसमें यeles डाल देंगे हम पानी lingen के बाद तो आप को continuous चलाना पड़ेगा क्योंगी इसमें लंप्स बन जाते हैं तो आप इस तरह yes करके जिससे भी आज आ रहे हैं मैस करके ऐसे करके करते रहें खिट हुड़ी के देरबाद यह गाढ़ा हो जाएगा देखिए यह अपना गड़ा हो गया है अब इसमें हम डाल देंगे एक चमबच की इस यह उपर से घी डालने से जो इसका स्वाद होता है ना बहुत अच्छा हो जाता है इसके बाद इसको मिक्स कर लेंगे और लीजिए हमारा हल्वा तो त्यार हो गया है हम खिला तो सकते नहीं फिर भी पताईए का कैसा बना है चलिए इसके बाद हम बना लेते हैं सबजी तो हम यहां पर बनाने जा रहे हैं आलू और स्वयाविन की सबची हमने थोड़ा सा कडाई में मस्टर्ड डाल दिया है हमने यह जो सोयाविन की बढ़िया थी इनको भीबोके रखा हुआ था और इनका पानी नी चोड़के इनको अलका सा तेल में फ्राई कर लेते हैं इससे अच्छा स्वाद आता है और इसके बाद इसमें थोड़ा सा और गरम हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे थोड़ा सा मेथी थोड़ी सा जीरा हींग और हरी मिर्ची हमने काटके रखिए यह भी डाल देंगे इसके बाद हम डाल देंगे इसमें हल्दी पाउडर और गरम मसाला इसके बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर क्योंकि हमारे मसाले जले नहीं और इसके बाद इसमें डाल देंगे नमक इसके बाद इन सब को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इनको ढखके रख देंगे गल्ले के लिए जब यह अच्छे से गल जाएंगे हमारे मसाले भी पख जाएंगे तब इसके बाद से इसमें हम बाकी सब डाल देंगे दिखिए मसाले कल गया है तो यहां पे मसाले हमारे तयार हो गए हैं अब इसमें हमने जो आलू बॉइल करके रखा था और साथ में ही जो सोया बीन भून के रखा था उसको भी डाल देंगे और इसे अच्छा से मिक्स कर देंगे इसके बाद हम अपने जितना जरूरी लगे ग्रेवी उसे साफ से आप अपने डाल सकते हैं मैं इसमें लगबग एक लास के बराबर पानी डाला है बहुत जादा ग्रेवी भी नहीं करेंगे बहुत जादा सुखा भी नहीं करेंगे तो इसे पानी डाल के मिक्स कर लेंगे और ढख के रख देंगे जिससे पक जाए मैंने यहाँ पर एक आलू को मैश करके रखा हुआ था मैं इसे भी इसमें डाल दूँगी इसे ग्रेवी जो होती है वो ठीक हो जाती है और खाने में अच्छा लगता है मुझे यहाँ पानी थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सौर मिस कर दिया था और लीजे यहाँ पर सब्जी तेयार है अब मैंने यहाँ पर जो दहिया की पत्री काटके रखी थी वो भी डाल लोंगी तो लीजे सब्जी तो तेयार हो गई और अब है पूरी बनाने का प्रोसेस तो मैंने आपे आटे में सुझी मिक्स किया है साथी कसूरी मेती दो चमच मैंने आगी और नमक का यूज किया हुआ है और मैं उसके अच्छे से अपने दोनों हाथों से मिला लूंगी और इसके किसता की चाय के साथ का सकते हैं या आचार के साथ और अच्छा लगेगा और बटाए हमारी डिक कैसे लग रहे हैं आप अपकर कमेंट करना बिल्कुल भी बंद कर दिये हैं और प्लीज आप लोग कमेंट जरूर किया करिए आप लोग की कमेंट से मुझे बहुत जादा मोटिवेशन मिलता एक जुड़ाओं महसूस होता है कि आप लोग मेरे व्लॉग को देखते हैं तो इसमें इंट्रेस्टेट भी होते हैं यहां पर मैं फटा मुझे हमेशा ही अपने खाने में कुछ नहीं था बहुत अच्छा लगता है सो फ्रेंड्स यह था आज का मेरा छोटा सा व्लॉग आई होप कि आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो इसे एक लाइक और मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलिए बाइ फ्रेंड्स लॉट्स अप्लाइब